हलो फ्रेंज आपका स्वागत है आपके अपनी ही चानल पर आज हम आपको बताएंगे तुलसी के ओशदिये गुण आम हिंदू परिवारों में तुलसी पूजे मानी जाती है तथा धार्मिक क्रिया कलापों में इसका प्रयोग किया जाता है तुलसी के ओशदिये गुण भी अनेक है आईएं आज उनके बारे में हम जानते हैं तुलसी की पाच्छे पतियां और काली मिर्च को पीस कर इसे एक गिलास पानी के साथ रोजाना सेवन करने से मस्तिश्क की अवश्यक गर्मी शान्त होती है तथा मासपेशियां और हडियां मसबूत होती है तुलसी के बीच दूद में उबाल कर शक्कर मिलाकर पीने से भी बल वृद्धी होती है छाती में कव जमा हो जाने पर कपूर, शेहद वर तुलसी मिलाकर रात में सोने से पहले सेवन करे उससे आपको बहुत फायदा होगा तुलसी की पतियों को शक्कर के साथ चबाने से पेचिश में लाब होता है नकसीर की शिकायत में तुलसी का रस नाक में डालने वसूंगने से भी लाब होता है दात में दर्द की शिकायत में तुलसी की पत्ती पीस कर लुगदी सी बना कर पीड़ा युप्त दात के नीचे दबाएं दात का दर्द गायब हो जाएगा प्रती दिन नियमित रूप से भोजन के बाद तुलसी की कुछ पत्तियां स्वच जल के साथ लेने से पुराने से पुराना कप्स दूर हो जाता है यदि गले में खराश हो तो तुलसी की पत्तियां और अद्रग पीस कर शेहद के साथ चाटे खराश खतम हो जाएगी तुलसी की पत्तियों का रस गरम करके चार बूंद कान में डालने से कान का दर्थ बिल्कुल ठीक हो जाता है यदि कान भैता है तो रस कुछ दिनों तक लगादार डाले आग से जलने पर तुलसी की पतियों के रस को नारियल के तेल में मिलाकर लगाने से जलन दूर हो जाती है और चाले वगाव भी शीग्र भर जाते हैं अब तो आप समझी गए होंगे कि घर आंगन में तुलसी का पौदा लगाना कितना लाप्रद है अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो नीचे कमेंट करें हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को जाधा से जाधा शेयर करें धन्यवाद